हेलो दोस्तों आपका फिर स्वालत है मेरे चैनल अलॉकिंग जान में आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आपके भी टॉलेट वगरा में जो टॉलेट गल लगी होती है सीट के साथ में इस तरीके की अगर वो खराब हो गई है उसकी अगर गन खराब हो गई है या फिर उसकी पाइंट जो खर पूट गई है ब्रेक हो गई है या फिर किसी जॉइंट से पानी लीक करता है और आप उसे replace करने की सोच रहे हैं partially आप उसकी toilet gun ही replace करना चाहते हैं या पूर का पूरा ये gun का system replace करना चाहते हैं तो इस वीडियो को मैं आज आपको ये बताने वाला हूँ कि क्या आप ये काम plumber की बिना मदद के खुद कर सकते हैं या नहीं कितना easy and difficult होता है इस वीडियो से आप ये judge कर सकते हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को like करना और मेरे चैनल को आपके लिए subscribe करना मत बोलना तो दोस्तों इस purpose के लिए आप देख सकते हैं मैंने already जो है एक दो का सेट already खरीद लिया है जो मेरे toilet gun होती है जिसमें पूरी की पूरी pipe उसकी gun और उसके जो भी joint में लगाने वाले वो सबकी सब washer बगारा सबकुछ इस box में है ये दो का सेट है मैं आपको इस box में दोनों का पूरी quality चेक करवाने वाला हूँ ये जो product है मैंने flip cards और किया था तो पहले मैं आपको इसकी पूरी के पूरी details बता देता हूँ कमल ब्रैंडिंग का है कमल ने बनाया है ये इसकी जो pricing बगारा है यहाँ पर ये set of two है net quantity 2 है इसकी manufacturing rate भी latest है इसकी MRB बगारा काफी जादा बताई है 920 रुपे जर्नली आपको ये 4500 या 500 रुपे के आसपास का ये flip card में बिखता है मगर मेरे को ये sale में काफी सस्ता मिल गया था लगबग 300 रुपे के आसपास मिल गया था ये जोडी वाला तो इसमें set of two है इसका जो यहाँ पे और कुछ side में mention नहीं किया है जो मैंने color जो इसका choose किया है वो असल में milky white है तो अगर आप यहाँ पे देखें जो color है white लिख है मगर ये milky white है जल्दी से इसको cut करके दिखा देता हूँ किस तरीके का आपको समान इसके इंदर मिलेगा तो आप कभी भी offline या online कहीं से भी ले आपको generally हर एक toilet gun के साथ कुछ इस तरीके की accessories आपको पहले लगाने के लिए मिल जाती है तो आप देख सकते हैं इसमें seal pack जो है मेरे कुछ pipe मिल जाती है ये pipe जो है एक मेटर की है generally एक या डेड़ मेटर जो होती है वो sufficient होती है वो आपको देखना पड़ेगा आपके joint से, socket से आपकी toilet seat कितनी दूर है उसके according आप जज कर सकते हैं कि आपको एक मेटर sufficient रहेगी या फिर डेड़ मेटर लेनी चाहिए मेरे case में मेरे लिए एक मेटर sufficient है तो ये इस तरीके की set of two है ये तो दो मेरे को इसमें जो है वो pipe मिल जाती है साथ में आप देख सकते हैं कुछ इस तरीकी quality की दो इसमें gun भी है तो मैं आपको जल्दी से इसकी gun भी खोल के दिखा देता हूँ तो इसको जल्दी से बाहर निकाल लेते हैं और आप gun की quality भी आप देख सकते हैं तो कमल fitting की कुछ इस तरीकी की quality है काफी hard quality का काफी material है इसका spring action भी काफी अच्छा है कोई इसमें मेरे को problem नहीं लग रही इसके holes वगरा की जो है वो भी wide enough है होता किया है कि अगर आपका पानी जो है वो थोड़ा नमक वाला है तो उमर के साथ ज़्यादा छोटे हो तो जल्दी बंद भी हो जाते हैं तो इसके point of view से इसकी holes की quality सीक है इसकी build quality भी मेरे को काफी पसंद आई साथ में दूसरा वाला same exactly set of 2 है तो उसमें 2 मिल जाते हैं साथ में आपको दिवार में जहांपे इसको hold करके लगाना है वहाँ पे आपको रखने के लिए holder भी नए वाले मिल जाते हैं अब मैं आपको procedure भी बता देता हूँ तो मान लीजिए जो आपको अगर अपने घर में सिर्फ toilet की गन ही change करनी है तो आप सिर्फ upper वाला joint जो है जो है जो मैं आपको थोड़ दिन में visually बता दूँगा आपको सिर्फ उपर वाला ही उसको unscrew करके सिर्फ fit करना होता है तो आपको यही purchase करनी है जो आपको और भी सस्ती मिल जाएगी मगर अगर आप करी रहे है मेरा point है कि अगर आप change करने का मन बनाई चुके है तो पूरका पूरा fresh ही लगा लीजे क्यों आप आदा पूराना और आदा नेयर लगेंगे वो देखने में बेकार लगता है अब जल्दी से मैं आपको cut करके इसकी pipe की भी quality दिखा देता हूँ तो उसको जल्दी से हैं से cut कर लेते हैं और आप इस तरीके से अगर इसकी quality देख पाएं तो काफी smooth है काफी sufficient अगर आप इसमें idea लगा पाएं पूरे camera तो मैं भाई करके आपको नहीं दिखा पाऊंगा मगर इसकी quality काफी अच्छी है washers वगर असा बंदर लगी हुई है तो करना जो है बहुत ही easy रहता है इसका procedure आपको करना क्या होता है एक joint जो है वो नीचे आपको angle cock में लगाना होता है वो मैं आपको थोड़ ज़र में दिखा दूँगा और दूसरा end आप किसी को किसी भी side लगा सकते हैं सारे के सारे आप किसी भी company का लें सबका procedure एक ही होता है कोई इसमें unique नहीं है बस आपको सिर्फ simply ऐसे करके इसको कसके ऐसे करके लगा देना होता है और यह जो wall में जहां पर पुराना लगा होगा वहाँ पे से आप गूल्ड करने के लिए ऐसे लगा देंगे मगर आपको हमेशा ध्यान रखना है कि वहाँ पे टाइल लगी होती है तो कभी भी आप जो है ताइल वगरा के साथ अपर तोड़ा ताड़ी करेंगे तो वह प्राइक हो सकती तो आपको अपने रिस्क पे बड़े ध्यान से करना पड़ेगा इसलिए मैं सेफ ली स्कूरू ड्राइबर से पुराना वाला पेच जो है ऐसे करके खोल के उसे निकाल के निया वाला वहाँ फिट कर दूगा अगर आपका पुराने वाला अच्छा लगा है जो सेब कलर का है जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास पहले और यह मिल्किवाइट वाला ल ग्रेल किया और अगर उस टाइल की पीछे पाइंप हुई तो आपको नुकसान पड़ सकता है आपको अन्नेसरी क्लंबर को बुलाना पड़ेगा पूरी टाइल की तोड़ाई करके अंदर फिक्स कराना पड़ेगा तो इस चीज का जरूर आपको नॉलेज होना चाहिए कि अगर आपको यह सर्पूरा पता है तो बस आपको इतना ही टूल से यह सबसे पहले हमें करना ही है यह वाला जो जॉइंट है इस फाले पुराने जॉइंट को खोलना है यह जॉइंट को खोलने के लिए आपको कभी भी रेंच यह कोई ऐसी चीज की जरूरत नहीं जर्नली अगर टाइथ हो गया वह उमर के साथ तो आप किसी कपड़े की मदद से भी पकड़ कर सकते हैं वरना जर्नली यह लूजी रहता है को इतना टाइट नहीं होता है तो आप इसे हाथ से भी कर सकते हैं इसे खोलने से पहले आप हमेशा ध्यान रखें कि आप इसे ऑफ कर अगर आप इसे खोलने और बंद करने के लिए राइट हैं तंप लेगे अगर पानी निकालना है तो अगर आप देखें यह इस साइड को खुलता है तो मेरे को इसको अपोजिट साइड करूंबा तो यह बंद हो जाएगा तो इस समय यह बंद चला गया है खोलने के लिए और बंद के लिए इस तरह होता है तो अभी मैंने इसे बंद कर दिया है फिर इसे लगाने से पहले आपको एक और चीज का सजेशन दूगा जब भी आप नई वाली पाइंट लगाएं तो यह जलूर मेजर करने जिस पॉइंट पे आप इसे फिट करने वाले हैं और जहां तक आप यूज करने वाले हैं उसकी इस पाइंट की लंद सफिशेंट हो और करने के अगर यह चोटी है तो आपके पास अभी भी चांस है अगर आपके पास option है आप इसे replace रिटर्न करवा सकते हैं offline मार्किट वगरा से मगर अगर आप एक बर पूरा लगा देंगे और इसके बाद आप realize करेंगे खराब करने के बाद कि यह मेरे लिए sufficient नहीं है लेंट वगरा तो इसे replace या return करना मुस्किल हो जाएगा तो चलिए इसको लगाना start करते हैं सबसे पहले यह जो होता है angle cock होता है इसमें आपने ज्यादा जोड़नी देना है किसी भी एक side को आप पकड़ लीचे दोनों बिल्कुल symmetrical होती है एक जैसी है कोई फरक नहीं पढ़ता आप यह ल लोकेशन पर वैसी ही लगते और इसे कसना चालू करते है तो बहुत एजली है आपको कभी भी plastic की किसी भी accessories वगारा में रेंच वगारा का यूज नहीं करना है प्लास्टिक तूट जाता है यह हाथ से बहुत अराम से लग जाता है इसमें कोई भी इतनी ताकत वगारा लग तो इस केस में भी आप समझ सकते हैं अगर आपने गन ही पर्चेश करके रिप्लेस करने तब भी बहुत असान है आपने सिर्फ खोलना है वहां से जॉइंट से और नई वाली गन को लगा देना है अब मैं इस केस में नई वाले को लगा रहा हूं यह भी आप एक्जेक्ली अब Northern की पर यह पर करना है एक दर्म से नहीं चलाना है पहले आप देख लेए क्वीपियों सुका है कहई पय कोई पानी पानी लीक ना वह रहा है हो यहां यहां से जोड में इसे एला हो ön ील्या तो यह बिल्कुल installation done हो चुका है अब आप लेख सकते हैं पानी का प्रेशर कितना इसमें पीट आता है तो यह पोरगपोगा installation हमारा हो चुका है यह successfully तो आप इस वीडियो से समझ पाएंगे इस तरीके का अगर आप खुद भी कुछ try करना चाहें यह बहुत easy होता है आपको किसी plumber बगारा की इन छोटे कामों के लिए कभी भी जरूरत नहीं है आप खुद भी यह बहुत easily घर में change कर सकते हैं बस आपको offline या offline दुकान से करीद के बदल देना है आपको चिंता करने की कोई जोग उतनी है आपको ये मेरे वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये मेरे वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सिस्क्राइब करना आप मत बूलना